Guys, welcome you all to the channel. Friends, कई बार ऐसा होता है कि जाने अनजाने में in the eyes of law हमारे से मिस्टेक हो जाता है, हम नहीं जानते कि हमसे ये गलती हो रहा है या फिर ये इलीगल चीज़ें हैं। और ऐसे सिचुएशन में जो हमारा सामान यूज हुआ होता है जैसे व्हीकल या फिर और कोई भी प्रॉपर्टी यूज़ हुआ होता है, वो पुलिस सीज़ कर लेती है, गवर्नमेंट अथॉरिटी सीज़ कर लेती है। तो ऐसे ही एक टॉपिक पे आज डिस्कस करेंगे जिसको बोलते हैं Superdari. Superdari kya hota hai और आपका जो भी प्रॉपर्टी, जो भी सामान अगर किसी इलीगल काम में गलती से आपने किया है या फिर जानबूझ के किया है तो ऐसी सिचुएशन में वो सीज़ कर लेती है, पुलिस अथॉरिटी सीज़ कर लेती है। तो ऐसे सिचुएशन में कैसे डील करना चाहिए, कैसे वो प्रॉपर्टी को छुड़ाना चाहिए, कैसे वो अपने पोजीशन में लेना चाहिए, इस पर डिस्कस करेंगे। और इससे रिलेटेड क्या Laws है, कौन से Laws के अंदर में हम कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं और हमारे क्या राइट्स है, क्या ड्यूटीज़ और क्या लाइबिलिटीज़ है, ऐसे सिचुएशन में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि हमारा कोई भी प्रॉपर्टी, कोई भी चीज़ अगर अननोइंगली यूज़ होता है किसी इलीगल काम में। सपोज़ अगर आप अगर आप किसी एक स्टेट में हैं और दूसरे स्टेट में जा रहे हैं, if you feel like चलो मैं इधर से लीकर लेके जाता हूँ अपने घर पे। मैं एक दिल्ली और यूपी का एग्जांपल देना चाहूँगा या फिर दिल्ली या हरियाणा का। हरियाणा में लीकर इज़ वेरी चीप। तो क्या होता है कि अगर मैं हरियाणा में हूँ तो I think कि चलो मैं घर पे जा रहा हूँ, दिल्ली जा रहा हूँ, तो मैं कुछ लीकर लेके जाता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होता है कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में आप लेके नहीं जा सकते because excise duty पे हुआ होता है लीकर पे। या फिर अगर मैं एग्जांपल लूँ कि कभी एक्सीडेंट हो जाए, कभी मेरी गाड़ी से एक्सीडेंट हो जाए, तो ऐसे सिचुएशन में गाड़ी जब्त कर लेती है पुलिस। तो ये दोनों कंडीशंस आपको बताया, दोनों एग्जांपल्स आपको बताया, दोनों सिचुएशन बताया कि ऐसे सिचुएशन में पुलिस गाड़ी को जब्त कर लेती है अगर गाड़ी इसमें यूज़ हुआ है आपका। तो तो ऐसे सिचुएशन में गाड़ी को छुड़ाना कैसे चाहिए, ये प्रोसेस है। या फिर अगर मैं मुंबई या गोवा का भी एग्जांपल दूँ तो बहुत बार होता है कि लोग गोवा से अगर मुंबई आते हैं तो वो सोचते हैं कि चलो इधर से मैं लीकर लेके जाता हूँ क्योंकि गोवा में बहुत चीप है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको पुलिस पकड़ सकती है क्योंकि एक्साइज ड्यूटी गोवा में पे हुआ है, मुंबई में, महाराष्ट्र में नहीं पे हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में police has all the rights कि आपका वो लीकर भी सीज करे और आपका व्हीकल भी सीज करे, और वेरियस सेक्शंस में आपको प्रोसिक्यूट भी कर सकती है पुलिस, और करती भी है मोस्ट ऑफ the time. तो ऐसी सिचुएशन में जो आपकी प्रॉपर्टी है सीज हुई है उसको कैसे छुड़ाना चाहिए, तो ऐसी सिचुएशन में आपको कोर्ट को अप्रोच करना चाहिए। जो ज्यूरिसडिक्शन में पुलिस ने पकड़ा है उसके ज्यूरिसडिक्शन में आपको जाके जो कोर्ट है होता है उसमें section 451 CrPC डील करता है कि जो भी प्रॉपर्टी किसी भी प्रोसेस में अगर पकड़ा गया है तो उसे जब ट्रायल चल रहा है, जी हाँ, जब ट्रायल चल रहा है उसके ड्यूरिंग भी आप अपनी प्रॉपर्टी को छुड़वा सकते हैं। तो जब ट्रायल चल रहा है, जब कोर्ट में प्रोसेस चल रहा है, तो आप section 451 में कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं कि मेरा ये ये सामान मेरा पुलिस ने सीज़ किया है और उसे प्लीज़ रिलीज़ किया जाए, तो कोर्ट मेरिट्स डिमेरिट्स देखता है कि रिलीज़ करना सही होगा या नहीं, और most of the time release कर देता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी का ज़माना है। वो पहले होता था कि को टेक्नोलॉजी नहीं था उतना, तो जो भी vehicle या फिर जो भी सामान यूज़ हुआ है अगर किसी इलीगल एक्टिविटी में, तो वो एविडेंशियरी वैल्यू के तौर पे पुलिस अपने पास रखने की कोशिश करती थी, अपने Malkhana में रखने की कोशिश करती थी। लेकिन आज टेक्नोलॉजी का टाइम है, कोर्ट ने बहुत बार बोला है कि टेक्नोलॉजी का टाइम है तो आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करें और जो भी सामान है या फिर जो भी आर्टिकल्स यूज़ हुए हैं ऐसे एक्टिविटीज़ में, तो आप उसको रिलीज़ करें सो that उसकी प्रॉपर्टी की वैल्यू कम नहीं हो। सपोज़ अगर गाड़ी जब्त किया है तो गाड़ी का रखे रखे वो Malkhana में ऑब्वियसली ख़राब होगा, पुलिस जिधर रखती है उसको Malkhana बोलते हैं, तो Malkhana में रखते रखते ऑटोमेटिक उसका वैल्यू डाउन होगा, डिप्रिशिएट होगा और ख़राब होगा। तो ऐसे सिचुएशन में कोर्ट बोलती है कि आप रिलीज़ कर दो, जब ट्रायल चल रहा है, ट्रायल होने के बाद जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग फिर जजमेंट देती है कोर्ट, और अगर सीज़ करना है गाड़ी को तो सीज़ करने का भी ऑर्डर दे देती है। बट ड्यूरिंग ट्रायल आप vehicle को रिलीज़ करा सकते हैं, जिसे Superdari बोलते हैं। Superdari प्रोविज़न होता है, Superdari section 451 के अंडर में आप कोर्ट को अप्रोच करते कर सकते हैं Superdari के लिए, और ऐसे सिचुएशन में कोर्ट आपको रिलीज़ कर देती है vehicle कि एटलीस्ट जब तक ट्रायल चल रहा है सामने वाली पार्टी यूज़ कर सके उस vehicle को या सामान को, जो भी आर्टिकल है उसको यूज़ कर सके और उसका वैल्यू डिप्रिशिएट होने से पहले वो यूज़ करे, सो that उसकी जो भी लाइबिलिटीज़ है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि हम कोई vehicle ले लेते हैं और, और किसी को चलाने के लिए दे दिया या फिर खुद भी चलाते हैं या फिर उसको रेंट पे दे देते हैं, तो उसका वैल्यू डिप्रिशिएट होगा और आपने लोन पे लिया होता है, बहुत बार लोन पे लिया होता है और उसके होने के कारण आप उसका पेमेंट नहीं कर पाते हैं because आपकी गाड़ी तो चल नहीं रही है। तो ऐसी सिचुएशंस में ऐसे मेरिट्स डिमेरिट्स को देखते हुए कोर्ट रिलीज़ करने की बात करता है और कोर्ट रिलीज़ करता है under section 451 CrPC criminal procedure code section 451 के अंडर में रिलीज़ करने का ऑर्डर दे देता है। तो ये हमने डील किया आज Superdari से कि Superdari में vehicle को कैसे छुड़ाना चाहिए, क्या कंडीशन में, क्या सिचुएशन में कोर्ट आपको उस vehicle को रिलीज़ करने का ऑर्डर देता है पुलिस को। तो बेसिकली ये Superdari प्रोविज़न का मतलब क्या है और रीज़न क्या होता है कि कोर्ट इस पे डील करती है। तो इसके पीछे सबसे बड़ा लॉजिक है कि जो प्रॉपर्टी यूज़ हुई है उसका डिप्रिशिएशन ना हो, क्योंकि प्रॉपर्टी रखे रखे ख़राब हो जाएगी और उसका कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। और इंडिया में कोई भी ट्रायल चलता है तो बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन तक चलता है, काफ़ी टाइम लग जाता है, ten years, five years, fifteen years, twenty years तक भी चले जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप इनोसेंट निकल गए, अगर आपकी गलती नहीं थी, आपको पुलिस ने फंसाया था ऐसे सिचुएशन में और आपकी vehicle या फिर जो भी सामान यूज हुआ है वो रख के ख़राब हो गया, तो ऑब्वियसली ये इनजस्टिस हो, होगा आपके साथ। इसके लिए कोर्ट हमेशा ट्राई करती है कि जो भी vehicle है, जो भी प्रॉपर्टी यूज़ हुआ है वो रिलीज़ हो जाए, सो that किसी पार्टी का नुकसान नहीं हो, इनजस्टिस नहीं हो।
तो ये प्रोविजंस थे, ये डील था, ये सिचुएशंस थी section 451 CrPC के अंडर में, सो that आप अपना कोई भी सामान अगर जब्त हुआ है, सीज किया है पुलिस ने ऐसे सिचुएशन में, तो आपको उस, उसको रिलीज़ करा लें। और इसके लिए कोई ज़्यादा खर्चा नहीं होता। इसके लिए एक हंड्रेड रुपीज़ का stamp paper, non judicial stamp paper submit करना होता है कोर्ट में, और एक एप्लीकेशन बना के किसी भी आप अटॉर्नी, लॉयर या एडवोकेट को हायर कर सकते हैं इसके लिए, और वो एक एप्लीकेशन मूव कर देता है कोर्ट में, और मूव करने के बाद एक डेट पड़ती है और एक डेट में हार्डली एक या दो डेट में आपकी व्हीकल रिलीज हो जाती है, आपकी प्रॉपर्टी रिलीज हो जाती है। फर्स्ट डे हियरिंग होता है, हियरिंग में फर्स्ट डे में भी मोस्ट ऑफ द केसेस में देखा गया कि फर्स्ट डे में ही कोर्ट ऑर्डर दे देता है, जज साहब ऑर्डर दे देते हैं कि भाई रिलीज़ कर दो, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो हियरिंग में तो रिलीज़ हो ही जाता है मोस्ट ऑफ द टाइम. तो आई होप आपको Superdari समझ में आया हो। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.